Welcome back to my YouTube channel paper hacker. आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं दोस्तों, जो भी छात्र BSc first semester में है, मतलब कि फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया है, फर्स्ट सेमेस्टर में है, फिजिक्स का पेपर देख रहे हैं, जो भी छात्र MJPRU Rohilkhand university Bareilly से है, 2022 में आने वाले क्वेश्चन, आने वाले प्रश्न की बात कर रहा हूं, इन 17 से 18 क्वेश्चनों को याद करके आप 85% ला सकते हैं। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई MJPRU Rohilkhand university के अंदर नहीं है। यदि ऐसा हो जाता है तो आप मुझे बता देना, <clears throat> मैं आपको पास करा सकता हूं। और बताओ, मैं आपसे वादा करता हूं कि फेल करने वाला नहीं है इन क्वेश्चनों को, यदि आप याद कर लेते हो, रट लेते हो तो रट लो। मैं बोल रहा हूं अभी आपसे, कोई फेल नहीं करेगा, मैं हूं यहां, समझ रहे हो ना। हम जब तक हम जिंदा है ना तब तक आपको फेल करने वाला नहीं है, इस बात को याद रखना। बस आप दोस्तों को शेयर कर दो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा, paper hacker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और एक दूसरा चैनल है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखना है, BSc by paper hacker YouTube channel है, उस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बेटा। नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, नोट्स डाउनलोड कर पाएंगे, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, जाके डाउनलोड कर लो। आपको फेल करने वाला कोई नहीं है, आप उनसे पढ़ लेना। ये देखो, यदि बात की जाए फिजिक्स में बहुत, यदि आप किसी नोट्स वगैरह उसको देखोगे तो बहुत क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, लेकिन ये सारे सब क्वेश्चन याद करने की जरूरत नहीं है, इतने सारे क्वेश्चनों को हम याद नहीं करेंगे, जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ वो देखेंगे, बाकी कुछ भी याद नहीं करना है। तो अपने book notes guess paper open करो और टिक लगा लो। पहला क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है, यहां ये तीनों क्वेश्चनों को आप याद करेंगे, ये तीनों क्वेश्चनों को याद करेंगे, यहां से <clears throat> एक क्वेश्चन एग्जाम में फंसेगा और वो भी लॉन्ग क्वेश्चन आएगा बेटा, वो भी लॉन्ग क्वेश्चन फंसेगा, ध्यान से देख लो। <clears throat> देखो बोला गया है सदिश राशियों के अदिश गुणनफल को समझाइए। यहां बोला गया है सदिश राशि के सदिश गुणनफल को समझाइए और सदिश राशि के त्रिक गुणनफल को समझाइए। मतलब कि सदिश, अदिश और त्रिक, ये तीन गुणनफल ऐसे हैं जिसमें सबसे ज्यादा मोस्ट इंपोर्टेंट है। ये तीन में से एक क्वेश्चन आएगा, तीनों को अच्छे तरीके से रट लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो इस क्वेश्चन को टिक लगा लो, मोस्ट इंपोर्टेंट है, जिसे कहते हैं गाउस के अपसरण का प्रमेय, मोस्ट इंपोर्टेंट है। स्टोक्स का कर्ल प्रमेय मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको आप अच्छे तरीके से पढ़ लेंगे, रट लेना। गैलीलियो के सिद्धांत को रट लेना। बाकी जो मैंने सदिश अंकल्पना इसको छोड़ा है, मैंने इसको छोड़ देना, जो कह रहा हूं छोड़ने को छोड़ देना, बाकी इन्हें अच्छे तरीके से रट लो। या कह रहा है जड़त्वीय अजड़त्वीय जो निर्देशांक फ्रेम है इसको रट लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, इसको रट लेना। सह संयोजन किसे कहते हैं, ठीक है, इसको अच्छी तरीके से याद कर लेना सह संयोजन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन को टिक लगा लो बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है, देखो समनीय और विरोधनीय जो टेंसर होते हैं इसको देख लेना, टेंसर को, इसको अच्छे तरीके से क्वेश्चन को टिक कर लेना, याद कर लेना, रट लेना। इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो, इस क्वेश्चन को आप रट लेंगे, सभी लोग इस क्वेश्चन को रट लेंगे अच्छे तरीके से। नीचे जाएंगे बेटा, नीचे इसमें आपको गुणनफल पूछ लेता है आपस में, कॉस थीटा, इसको कोण निकालने के लिए तो कॉस थीटा निकाल लेते हैं, इन गुणनफल की ए बी आपस में गुणा करना है, ये तो सभी लोग जानते होंगे, गुणा करना देख लेना एक बार, इसको कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कॉर्नर का जो डेल्टा पर, परिभाषा है कि डेल्टा परिभाषा को अच्छी तरीके से देख लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, इसको आप देख लेना। ये सिद्ध करने के लिए पूछता है कि सिद्ध कीजिए कि प्रवणता जो है वो अचर फलन शून्य होता है, इसको सिद्ध करो। ये आपसे पूछेगा जो प्रवणता के जो अचर फलन जो होता है वो शून्य होता है, ये सिद्ध करो, ये बोल रहा है, तो इसको आप अच्छे तरीके से याद कर लेंगे। बोल रहा है द्रव्यमान केंद्र क्या होता है, द्रव्यमान केंद्र की परिभाषा, न्यूटन के नियम को याद कर लेना, सीमाओं को मोस्ट इंपोर्टेंट है, एग्जाम में 100% ये बनेगा, देखने को छपा हुआ होगा पूरा पेपर में, ये क्वेश्चन रट लेना इस क्वेश्चन को, ठीक है। प्रवस्था नियतांक क्या होता है इसको पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। प्रवस्था नियतांक को खोखले बेलन के लिए ऐठन बलयुग्म को छोड़ दो, ठीक है। उसके बाद में तल समतल के लिए लुढ़कती वस्तु का त्वरण कितना होता है, इस क्वेश्चन को याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, रट लेना इस क्वेश्चन को। उसके बाद केपलर के तीनों नियमों को याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ग्रह संबंधी नियम दिए थे इन्होंने, पूरा याद कर लेना। प्लाइंग वेग और कक्षीय वेग में अंतर आप मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको देख लेना, ठीक है। एस्पोलिंग वेलोसिटी और कह सकते हैं ऑर्बिटल वेलोसिटी के बारे में दोनों को देखेंगे, साथ ही साथ इसको छोड़ देंगे। सम, देखो समतल प्रगम, प्र, कह सकते हैं प्रगामी तरंग की समीकरण के लिए जो व्यंजन का ज्ञात करने के लिए बोलता है, इस क्वेश्चन को रट लेना। इस क्वेश्चन कोई दृढ़ पिंड की आ, को देखो कह रहा है कोई दृढ़ पिंड का वर्णन करो तो कोई दृढ़ पिंड का वर्णन कर देना। और लास्ट में हम कहेंगे देखो कार्य ऊर्जा प्रमेय के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट सिद्धांत मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको रट लेना कार्य ऊर्जा प्रमेय के लिए। और, और उसके बाद में नीचे हम जाएंगे और देखो यहाँ कह रहा है लंबवत कक्ष के प्रमेय का सिद्धांत, इसको रट लेना है। और ग्रह के देखो ग्रह के गतिज ऊर्जा, देखो ग्रह की गतिज ऊर्जा, स्थैतिक ऊर्जा और कुल ऊर्जा का वर्णन मोस्ट इंपोर्टेंट है। कला वेग और समूह वेग में अंतर, ये थे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन एग्जाम 2022 के लिए। बस इतने क्वेश्चन रटना है, बाकी जो मैंने क्वेश्चन छुड़वा दिए ये क्वेश्चन को नहीं पढ़ना है, इन क्वेश्चनों को नहीं देखना है। यही मोस्ट इंपोर्टेंट थे एग्जाम 2022 में आने वाले क्वेश्चन है बेटा, इन क्वेश्चनों को रट लेना ध्यान से, अच्छी तरीके से पढ़ लेंगे। कोई दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना है। यदि आपके पास इसके फिजिक्स के बाद में यदि आपके पास मैथ देखो केमिस्ट्री भी होगी तो केमिस्ट्री का मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अभी हाल ही में प्रोवाइड करा दूंगा, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल paper hacker को सब्सक्राइब कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, और भी वीडियो देख सकते हैं जो 2022 में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते हैं दे रखा है, आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं डायरेक्टली। Telegram channel को लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना बेटा, टेलीग्राम पे भी हम इस पीडीएफ का लिंक शेयर कर देंगे। Thank you for watching this video, bye bye.